महाराश्र राज्य पुलिस रेजिंग डे को शुक्रवार को धरमबेट के लक्ष्मिभवन चौक पर आयुजित किया गया कारेक्रम फोरम फॉर एक्वैलिटी संस्था द्वारा आयुजित किया गया था नाकपूर के दमकल विभाग, यातायाति विभाग, पुलिस विभाग के कर्मचारे इस कारीक्रम में उपस्थित थे महाराश्र पुलिस की स्थापना एक जनवरी 1962 में हुई थी जिसको जनवरी के पहले सब्ता में महाराश्र पुलिस महाराश्र राज्र रेजिंग डे के नाम से मनाती है नापूर में धरम पेट के लक्षमी भवन चौप पर इसकारिक्रम का आयोजन फोरम फोर इक्वैलिकी संसा द्वारा किया गया था शहर के दमकल विभाग यातायात विभाग द्वारा बैंड का आयोजन किया गया था जोन 2 की पुलिस उपायुक विनिता शाहु सहित अंबाजरी के वरिष्ट पुलिस निरिक्षक नरेंदर हीवरे बरड़े पुलिस स्टेशन के वरिष्ट पुलिस निरिक्षक अतुल सबनिस और मानकापुर पुलिस स्टेशन के वरिष्ट पुलिस निरिक्षक गनेश ठाक जी ने महाराश्ट्र पुलिस को उनके जो की बोला जाता है यूनिट के कलर्स जो होते हैं वो दिये थे तब इसकी शुरुआत हुई थी महाराश्ट्र पुलिस का स्थापना डिवस इसको माना जाता है और इसी सिलसले में जैनुरी के फर्स्ट वीक में महाराश्ट्र पुलि लोगों को जो भी complaints है उनके साथ में awareness camps आयोजित करके थू रेडियो और बाकी जो है जिंगल्स वगेरे उनके थू लोगों में awareness create करके इसको celebrate किया जा रहा है लोगों का जो missing property है उसको return करके थाली में हमने करीब 19 mobile जो है लोगों को return किये हैं जो उनके missing थे इसके अलावा जो उनका किंती property है वो return करके हम celebrate कर रहे है और इसी सिलसले में आज का जो कारेक्रम पोरम फार इक्वालिटी इस संस्थाने आयोजित किया है जिसमें उन्होंने पुलिस के जो officers है और जो हमारा पुलिस band है उनको felicitate किया है उसके लिए मैं उनको धन्यवाद देना चाहूंगी और मैं यह assurance देना चाहूंगी कि नागपुर पुलिस सभी जो नागपुर के citizens हैं उनकी security के लिए और नागपुर में law and order maintain करने के लिए कटी बद्द है और हमेशा आपके लिए 24-7 हजर है आपको कभी भी अगर हमारी ज़रूरत परती है तो we are just a call away